Hi friends, how are you? A very good morning to all of you. So today is 5th October, बहुत नज़दीक आ गया papers. Best of luck to all of you. चलिए देखते हैं आज का था पेज वन पे आपको देखा होगा सुप्रीम कोर्ट ने फिर फटकार लगाई है फार्मर्स ऑर्गेनाइजेशन को। उनका देखिए अब आपने देखा होगा कि प्रोटेस्ट की वजह से अभी लखीमपुर खेड़ी में जो वायलेंस हुई है उसके लिए जिम्मेदार कौन है? जब आपको पता है कि ये सब कानून अब नहीं अमल हो रहे हैं और वो सुप्रीम कोर्ट में केस चल रहा है तो आप लोग अभी भी प्रोटेस्ट पे क्यों बैठे हैं? तो अभी इसमें फ़िलहाल नोट डाउन करने वाला कुछ नहीं है। तीन चार दिन पहले अभी हमने नोट डाउन किया ही था, अभी फ़िलहाल इसको अपडेट करने की ज़रूरत नहीं है। उस पर एक पेज वन पे आपने देखा होगा कि यूनियन गवर्नमेंट जो है फॉरेस्ट कंजर्वेशन एक्ट जो है उसमें कुछ चेंजेस लाने को हो रही है। उसमें वो चाह रहे हैं कि हम एब्जॉल्व कर दें एजेंसीज को, एब्जॉल्व मीन्स रिलीज कर दें एजेंसीज को जो नेशनल सिक्योरिटी प्रोजेक्ट्स या बॉर्डर इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स में हैं, उनको प्रायर फॉरेस्ट क्लियरेंस की जरूरत ना पड़े। और भी बहुत सारी अमेंडमेंट्स हैं, जूज के ऊपर है, बहुत सारी है। अभी एक बारी वो होने दीजिए, अभी ये प्रपोज किए उन्होंने, अभी ये पब्लिक डोमेन में आया है, उस वक्त क्या अमेंडमेंट्स होती हैं फाइनली अप्रूव, क्या नहीं होती हैं, वो हम जब आ जाएंगे तब देखेंगे, अभी देखने की जरूरत नहीं है। एक ही nobel prize मिला है। देखिए आजकल वैसे तो पहले बहुत पूछा करते थे, 2008 से पहले पूछा करते थे, एक आधी बार इन्होंने बीच में पूछा, वैसे अब ये डायरेक्टली पूछना बंद कर दिया, बड़े फैक्चुअल क्वेश्चंस पूछने बंद कर दिए हैं कि किसने इस nobel prize जीता, किसने इसमें जीता। बाकी फिर भी अगर आया है तो आप थोड़ा सा नोट बना के रखिए, कुछ नहीं पता यूपीएससी कब पूछ ले, तो इस साल की प्रीलिम्स तो नहीं पूछा जाएगा, नेक्स्ट ईयर के आप क्या कर सकते हैं, नोट्स बना के रख सकते हैं। अ, याद इतना ज़्यादा करने की जरूरत नहीं, बट लिख लीजिए, जब भी आप रिवाइज करा करेंगे, गो थ्रू होंगे तो आपको नाम याद आ जाएगा, ठीक है। तो इस बार जो nobel prize in physiology, जिसको मेडिसिन भी कहा जाता है, वो मिला है यूएस के साइंटिस्ट हैं दो, डेविड एंड आडम। उन्होंने बेसिकली डिस्कवरी करी है कि हमारी स्किन में कैसे रिसेप्टर्स होते हैं जो बताते हैं हमें कि क्या टेम्परेचर, टच और कितने हीट है, कितना कोल्ड है, उस सब के बारे में। तो थोड़ा सा nobel prize के फैक्ट्स को भी जान लीजिए, ज़्यादा नहीं है, बहुत सारे थे फैक्ट्स तो, बट जो इम्पोर्टेंट है हमारे एग्जाम्पल वो देखते हैं। पहला कब दिया गया था, ये 1901 में दिया गया था। किन के नाम पे दिया जाता है? अल्फ्रेड नोबेल, जो स्वीडिश इन्वेंटर थे, जिन्होंने डायनामाइट बनाया था। उनकी आखिरी इच्छा थी बेसिकली कि भैया मेरे जो इतनी ज़्यादा फंड्स हैं मेरे पास, उनको इसलिए यूज़ किया जाए। अच्छा, किस किस के लिए दिया जाता है? देखिए physics, chemistry, literature, peace, medicine and economics. Economics आखिरी है जो ऐड हुआ था 1968 में ऐड किया गया था इकोनॉमिक्स को। सिक्स अवार्ड जो है इकोनॉमिक्स, उसको लास्ट में ऐड किया गया था, ठीक है। जितने भी nobel prize हैं वो स्टॉकहोम मतलब स्वीडन में दिए जाते हैं। सिर्फ और सिर्फ ऐसा है नोबेल पीस प्राइज़ जो है वो ऑस्लो में दिया जाता है, नॉर्वे में। याद रखिएगा पीस प्राइज़ नॉर्वे का, बाकी सारे स्वीडन के हैं। Three people at maximum can share a Nobel Prize, ये याद रखिएगा। मतलब ये नहीं है कि ज़रूरी कि ये आदमी को ही दिया जाए, ये ऑर्गेनाइजेशन को भी दिया जाता है, बट अगर आदमियों को मिल रहा है तो ये तीन मैक्सिमम होगा जिनको मिलेगा, मतलब ज़्यादा उससे नहीं हो सकता। फर्स्ट वुमेन कौन थी जिनको मिला था? मैरी क्यूरी थी।
इंडिया की बात की जाए तो रविंद्रनाथ टैगोर थे जो फर्स्ट इंडियन थे जिनको nobel prize मिला था, फर्स्ट एशियन भी थे बेसिकली, इनको मिला था लिटरेचर के लिए, ठीक है। उसके बाद थोड़ा सा ये लिस्ट है, आप ये देख सकते हैं, बना सकते हैं। सीवी रमन को मिला था फिजिक्स के लिए, हरगोविंद खुराना को मेडिसिन के लिए, मदर टेरेसा को पीस के लिए, सुब्रमण्यम चंद्रशेखर को फिजिक्स के लिए, दलाई लामा को पीस, अमर्त्य सेन इकोनॉमिक्स, वेंकट रमन रामाकृष्ण, अ, 2009 में मिला था इनको, और कैलाश सत्यार्थी पीस के लिए मिला था। पेज 8 पे आपने देखा होगा कि एक अभी हम एडिटोरियल भी डिस्कस करेंगे जो ये पंडोरा पेपर्स का चल रहा है। अभी फिलहाल उसमें जाने की जरूरत नहीं कि सचिन का नाम भी आया है, म-, अ, किरण मजूमदार का नाम भी आया है, अनिल अंबानी का नाम भी आया है। अभी देखेंगे उसको जब थोड़ा सा आने दीजिए, उसका क्या निकलता है निष्कर्ष, क्या नहीं निकलता है। थोड़ा सा आपको पता होना चाहिए international consortium of investigative journalist क्या है। ये US based in non profit organisation है, ये याद रखिएगा, नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है। इनका ग्लोबल नेटवर्क है रिपोर्टर्स का, मीडिया ऑर्गेनाइजेशन का, जो मिलके काम करते हैं, इन्वेस्टिगेट करते हैं most important issues in the world, ठीक है। इससे ज़्यादा भी इसमें डालने की जरूरत नहीं है। एक एडिटोरियल पे देखा होगा आपने, एक तो आया हुआ था वो सारा ऑकस और सारी सार्क और सबका दे रखा था, वो देखने की जरूरत नहीं है अभी फिलहाल। और एक फॉरेस्ट कवर का दे रखा था, एक दे रखा था पा-, अ, अ, जो कंट्री में सिटीज़ हैं उनकी पॉल्यूशन को लेके स्मॉग टावर्स होने चाहिए, क्या होने चाहिए, वो इतना इंपॉर्टेंट नहीं था अभी, वो उसमें बहुत डिटेल्ड में आना चाहिए था, बहुत छोटा सा दे रखा था वो, उसके डिटेल आते रहते हैं, डोंट वरी। आपके जब तक मेंस आएंगे और जब तक नेक्स्ट ईयर का मेंस आएंगे, जब तक आपके पास बहुत अच्छा इसका कंसॉर्टेड आ जाएगा। थोड़ा सा ये एक फोटो की तरह आया हुआ था फॉरेस्ट के ऊपर, ये इंपॉर्टेंट एडिटोरियल। इसमें क्या कहते हैं कि 30% ऑफ द लैंड जो है, नियरली 30% ऑफ द लैंड जो है वो फॉरेस्ट कवर करता है। और जो हमारे फॉरेस्ट हैं बहुत सारी चीज़ों को, अ, इकोसिस्टम सर्विसेज हमें प्रोवाइड करते हैं, सपोर्ट करते हैं काउंटलेस एंड डाइवर्स स्पीशीज़ को भी। ये हमारे क्लाइमेट को स्टेबलाइज करके रखते हैं, कार्बन को सिक्वेस्ट्रेशन में काम करते हैं, वाटर रिजीम को रेगुलेट करके रखते हैं। कहते हैं कि जो state of world's forest report है, ये इंपॉर्टेंट है प्रीलिम्स के लिए भी पॉइंट, कि सिंस 1990 हमारे जो फॉरेस्ट कवर है वो डिक्लाइन हुआ है, ये याद रखें, ग्लोबल फॉरेस्ट कवर डिक्लाइन हुआ है। अब ये क्या होता है कि जब आपको ये स्टेटमेंट आएगी ना प्रीलिम्स में, तो आप सोचें कि यार इतना फॉरेस्ट इनिशिएटिव ले रहे हैं सारे लोग और इतना ज़्यादा, अ, क्लाइमेट वो चल रहा है, तो हो सकता है हमने बढ़ा लिया हो। तो याद रखिएगा 1990 से अभी तक का हमारा फॉरेस्ट कवर डिक्लाइन हुआ है। इंडिया ने भी अपने 4.69 मिलियन हेक्टेयर्स डिक्लाइन हुए हैं, ये इंपॉर्टेंट है बहुत ज़्यादा। There is a decline in global forest cover 1990 के बाद। इसी वजह से 2021 से 2030 यूएन ने, अ, डिक्लेयर करा है eco UN decade on ecosystem restoration for improving environmental conditions, ठीक है। तो इंडिया ने बेसिकली, इंडिया ने क्या स्टेप्स लिए, इंडिया ने एक बॉन्ड चैलेंज को ज्वाइन किया था, उसमें उन्होंने प्लेज किया है कि हम रिस्टोर करेंगे अपना 21 million hectares of degraded and deforested land by 2030, ये याद रखिएगा। उसको हम 21 सब उन्होंने रिवाइज करके 26 कर दिया है और 2011 से अभी तक हमने 9.8 मिलियन हेक्टेयर्स अचीव भी कर लिया, रिस्टोर भी कर लिया। ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, याद रखना। उसके बाद है कि forest restoration ट्री प्लांटिंग जो है लीडिंग स्ट्रेटजीज है आज के टाइम पे टू फाइट ग्लोबल वार्मिंग, ठीक है, क्योंकि कार्बन सिक्वेस्ट्रेशन में काम करते हैं खत्म करने में, ये याद रखिएगा। However it is fundamental to consider, हमें एक सबसे बेसिक होता है कि हमें कंसिडर करना पड़ेगा लोकल इकोलॉजी को भी। हम कोई भी रिस्टोरेशन एफर्ट करते हैं तो हमें सबसे इंपॉर्टेंट होगा कि लोकल इकोलॉजी को देखते हुए हमें रिस्टोरेशन करनी चाहिए, ठीक है। और सबसे अच्छी बात तो ये रहेगी कि जो सबसे कम टैक्स सेंसिटिव है, कॉस्ट इफेक्टिव बहुत ज़्यादा है, और जो मोर डाइवर्सिटी को कंजर्व करने में हेल्प करता है वो है नेचुरल forest restoration. मतलब जहाँ पे जैसा फॉरेस्ट है उसको वैसे ही रिस्टोर होने दे, अपने आप से जो उगता है, समझ रहे हैं आप बात को, नेचुरल वही होता है जो अपने आप से हो, कोई बाहर से इंटरवेंशन ज़्यादा ना हो उसमें। हाँ, ये बात अलग है हमने सीड्स छोड़ दिए, वो अपने आप जर्मिनेट हुए, बट ये नहीं है कि आप कोई और इंटरवेंशन करें। मतलब ये नहीं है कि आज हिंदुस्तान में हम लाके सवाना ग्रासलैंड्स को उगा दें, वो ज़्यादा खतरनाक हो जाएगा, ठीक है। कहते हैं इंडिया में 21.9% पॉपुलेशन जो है वो अंडर पॉवर्टी लाइन है। उनमें से 27 करोड़ लोग ऐसे हैं जो जो लोकल ट्राइबल्स को इंक्लूड करके जो depend they depend on the forest for subsistence, अपने रहने के लिए, जीवन गुजर करने के लिए वो डिपेंड होते हैं फॉरेस्ट पे। उस वजह से हमारे 41% जो फॉरेस्ट है वो डिग्रेड हुए हैं। ये याद रखिए, 41% उनकी वजह से डिग्रेड हुआ है। ऐसा नहीं है कि हम इनिशिएटिव्स नहीं ले रहे, we have taken very remarkable initiatives जिसमें हमने इन्वॉल्व किया लोकल पीपल को ताकि हम प्रोटेक्ट कर सकें, डेवलप कर सकें फॉरेस्ट को। कैसे किया है? By forming joint forest management committee. ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। एडिक्वेट फाइनेंसिंग जो है एक मेजर कंसर्न है for the success of any intervention including restoration. हम देख रहे हैं कि कॉर्पोरेट फाइनेंसिंग जो सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ है या जो कंपनसेटरी फॉरेस्ट्री फंड्स है वो इतने बखूबी हमारे को मिल नहीं पा रहे हैं जिससे हम इतना अच्छा हमें फाइनेंसिंग मिल जाए जो हम रिस्टोर कर सकें। तो थोड़ा सा हमें उस पर ध्यान देने की ज़रूरत है। दूसरा, हमें क्या करना होगा, एक्टिव एंगेजमेंट करनी होगी सारे स्टेक होल्डर्स की, इंक्लूडिंग एन जी ओज, जो हम उस जिस वजह से हम awareness campaign, capacity buildings of stakeholders शुरू कर सकें, ताकि हम एनेबल कर सकें कि हमारी ऐसी पॉलिसी इंटरवेंशन हो और हमें ऐसा फाइनेंस मिले जो हमारे को अचीव करने में हेल्प करे forest restoration. ठीक है, इससे ज़्यादा भी कुछ करने की जरूरत नहीं है। थोड़े थोड़े फॉर्डर थे, ये याद रखिएगा, थोड़े एक दो पॉइंट्स इसमें ऐसे थे जो प्रीलिम्स में आपके काम आएंगे। ठीक है, that's it for today. Thank you so much for listening and have a good day. Bye, take care, God bless you all.